ऐतिहासिक ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन है तो अयोध्या नगरी में अलग-अलग रंग दिखाई पड़ रहे हैं। हम एक तस्वीर यहाँ दिखाते हैं, ये भी एक रंग है अयोध्या नगरी का, जहाँ सैंड आर्ट की एक अद्भुत जो है वो दृश्य यहाँ पे प्रदर्शनी दिखाई पड़ रही है, जिसमें प्रभु श्री राम को दिखाया गया है, राम राम लिखा गया है और प्रभु श्री राम का ram mandir भी है और बीच में हनुमान, वो हनुमान जिन्हें राम भक्त कहा गया है, लेकिन लोग कहते हैं कि अयोध्या के असली राजा यही है, क्योंकि प्रभु श्री राम के सबसे खास हनुमान के की जो चित्र है वो बीच में है और ये सैंड आर्ट है। और जो लोग इस, ये इस कला के पारंगत हैं, हम उनसे बात करते हैं कि ये बताइए भैया, ये आपकी ये कला की पहले तो हम तारीफ करते हैं, लेकिन ये बताइए कि आप बना क्या रहे हैं,
हाँ बोलिए।
क्या बना रहे हैं?
ये भगवान राम की कलाकृति है और भगवान राम से जुड़ी एक प्रसंग है। जब वो भगवान चौदह वर्ष के वनवास में थे तो राम सेतु के निर्माण काल में, निर्माण के समय में गिलहरी रूपी एक छोटा सहयोगी ने अपना जो सहयोग और समर्पण दिखाया था, उसी तरह से आज के ram mandir में जो 500 वर्षों के पूर्व आज अपनी दिव्यता और भव्यता लेकर सबके सामने आया है, वो कहीं ना कहीं वो छोटे गिलहरी के रूप में सभी राम भक्तों का सहयोग और समर्पण है, जिसके फलस्वरूप आज मंदिर आ रहा है।
यानी आप गिलहरी को राम भक्त से आप तुलना कर रहे हैं, जैसे उन्होंने सहयोग किया था उस समय त्रेता युग में, वो आप दिखा रहे हैं कि इस कलयुग में किस तरीके से उनको।
जी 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 जी। और जी जी। और उसी तरह उसी सेतु निर्माण में दो इंजीनियर भी हुआ करते थे, जो नल और नील के रूप में हुआ करते थे, और जो शिलाओं पे राम और नाम, राम का नाम लिख देने से वो शिला पानी में तैरने लगती थी। ठीक उसी तरह से इस युग में हमारे प्रधानमंत्री योगी आदित्यनाथ जी और हमारे, हाँ,
अच्छा, यानी वो जो तस्वीर आपके पीछे में है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और
हमारे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की है।
योगी आदित्यनाथ।
तो हमने नल और नील के रूप में इन दोनों को दिखाया है। और इसके साथ ही जो भक्तों में राम की मंदिर और भगवान राम की आस्था के लिए जो समर्पण, सहयोग और दीवानगी जिस तरह से पागलपन है भक्तों में, जो कि कोई कहीं इंदौर से अभी अभी हमसे एक लोग मिले थे कि वो इंदौर से बाइक से कोई महिला आई थी बाइक चला के।
आपके मन में ये कैसे आई? ये चूंकि बहुत बड़ी कला है आपके अंदर, और आप ये कैसे, आपके मन में ये सोच कैसे आई?
ये तो मेरा संकल्प है कि भगवान राम लला जब अपने मंदिर में विराजमान हो जाएंगे, जब प्राण प्रतिष्ठा हो जाएगा, तो भगवान राम लला के जीवन काल के सभी प्रसंगों को रेत पर उकेर कर और वर्ल्ड रिकॉर्ड स्थापित करूंगा। भगवान राम के गौरव गाथा को पूरी दुनिया में बढ़ाने और मैसेज भेजने का काम करूंगा। इसके बाद अपनी दाढ़ी और बाल कटाऊंगा। पिछले छः सात सालों से लगातार मैंने दाढ़ी बाल छोड़ रखे हैं और भगवान राम की आस्था।
कहाँ के रहने वाले हैं आप?
बलिया से हूँ मैं, मूलतः बलिया से हूँ।
क्या नाम है आपका?
रूपेश सिंह, और वाराणसी से विद्यापीठ से एमएफए का छात्र हूँ मैं।
तो सात सालों से इन्होंने दाढ़ी और बाल नहीं कटाई है। रुपेश जी हैं और ये बता रहे हैं कि ये बलिया से हैं और इन्होंने एक प्र-, प्र-, संकल्प लिया था कि जब प्रभु श्री राम की राम प्रतिष्ठा, प्राण प्रतिष्ठा रखी जाएगी उसके बाद ही ये अपने दाढ़ी बाल भी कटाएंगे। तो ये इनके अंदर जो कला है, सैंड आर्ट जो है, वो दिखाई पड़ रहा है। इन्होंने जो प्रसंग की चर्चा की वो अद्भुत है और ये अयोध्या नगरी की खूबसूरती भी है कि जो ऐतिहासिक पल इस ram mandir के प्राण प्रतिष्ठा से जुड़ी है उसमें हर कोई चाहता है कि इसमें शामिल हो जाए और साक्षी बने इस बड़े आयोजन का। कैमरा पर्सन सुनील के साथ अमित कुमार सिंह, kashish news, अयोध्या।